Jai Hind aspirants, I Ruby Thakur welcome you to SSBCrackExams channel. So I am here with a new topic. आप सबने Nimisha Priya केस जरूर सुना होगा, जो यमन में जिनको डेथ सेंटेंस दिया गया था। अब फाइनली ब्लड मनी देकर, जो उनकी मदर है वो यमन में है, एंड ब्लड मनी देकर कहीं ना कहीं उनकी रिहाई, एंड हो सकता है बहुत जल्द वो वापस इंडिया भी आ जाए। तो चलिए जानेंगे आज के पूरे वीडियो लेक्चर में कि ये Nimisha Priya का केस क्या था, प्लस ये जो ब्लड मनी का कंसेप्ट है ये कंसेप्ट है क्या। सो यस, सेंटर ने अप्रूव कर दिया है जो कि फंड ट्रांसफर, जैसे कि मैंने आपको बताया ब्लड मनी, तो बेसिकली ब्लड मनी को देखा। ये जो ब्लड मनी का कंसेप्ट है that is related to the Islamic law, correct. तो उसमें डिटेल पे बात करेंगे। एंड उसी के अंदर सेंटर ने अप्रूव भी कर दिया है कि फंड्स ट्रांसफर किए जाएंगे by the India only. And उसके बाद जो है Nimisha Priya उनको रिलीज कर दिया जाएगा from the prison. And around जो सम बोला जा रहा है that is the dollar forty thousand done, so that will be transferred. जो भी वहां पे विक्टिम थे यमन के अंदर, तो पूरा केस के ऊपर जब हम डिस्कस करेंगे देन विल बी नोइंग कि यस विक्टिम क्या था और केस क्या था। बात किया जाए तो एक क्वालिफाइड नर्स बनने के बाद Nimisha Priya जाती हैं Yemen, that is in the 2008। हालांकि उसके बीच में वो शादी भी करती है, एंड जब शादी करती है तो जो उनके हस्बैंड है ही वाज द इलेक्ट्रिशियन। अब उनका मन था कि वो वहां पर यमन के अंदर ही अपना खुद का एक क्लिनिक स्टार्ट करें, लेकिन यमन के लॉ के हिसाब से अगर आपको वहां पर कोई भी क्लिनिक सेट करना है या जो पर्टिकुलर क्लिनिक के लिए रिक्वायरमेंट थी, तो उनको चाहिए था कि जो पार्टनर हो वो वहां पर लोकल कोई भी होना चाहिए, मीन्स वो यमन नेशनल होना चाहिए। डन। एंड उसी के बीच में पिक्चर में आते हैं तलाल अब्दो महदी। जो तलाल अब्दो महदी है वो इनके साथ ही काम करते थे, was a permanent in the clinic जहां पे ये खुद काम करती थी। हालांकि जो बैप्टिज्म सेरेमनी होती है, तो जब Nimisha Priya की बेटी की सेरेमनी थी तो ये जो तलाल अब्दो महदी है ये केरला भी आए थे। डन। अब जब ये केरला आए थे उसके बाद जब इनको यमन वापस आना था निमिषा और उनके हस्बैंड को, उनकी बेटी को, तो उसी दौरान सिविल वॉर चला एंड यस उसकी वजह से वो वापस नहीं पाए, ना ही जो पर्टिकुलरली क्लिनिक है उसको स्टार्ट कर पाए। तो वो केरला में ही रहे। एंड और उसी टाइम पे यमन में जो महदी थे उन्होंने एडवांटेज लिया प्रिया का। कैसे लिया उन्होंने, क्या किया, एक खुद का एक नया क्लिनिक सेट कर दिया एंड पर्टिकुलरली जो डॉक्यूमेंट्स उसके अंदर यूज किए गए that is of the this particular Nimisha only. Then even उन्होंने क्या किया, कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स बनाए, फेक डॉक्यूमेंट्स, जिसके अंदर ये दिखाया गया कि जो Nimisha Priya है उनकी वाइफ है। अब ना Nimisha Priya को वो बात करने देते थे अपनी फैमिली से और ना ही उनका जो ट्रेवल डॉक्यूमेंट्स थे वो उनको दे रहे थे, वो भी उन्होंने अपने पास रख लिए थे। हालांकि जो उनके फैमिली मेंबर्स का कहना है, Nimisha Priya के फैमिली मेंबर्स का जो कहना है, उनका कहना यह है कि एक ये साइकिल थी पर्टिकुलरली फिजिकल और सेक्सुअल अब्यूज की भी इसके अंदर।
बिकॉज़ सब कुछ डॉक्यूमेंट्स ले लिए गए थे। And yes the biggest point is कि जब नया क्लिनिक उनको भी सेट करना था तो सेटअप होने का प्रॉब्लम ये था कि जो महदी थे उन्होंने इनकम शेयर करने से मना कर दिया था। डन जो उनके नाम पे था because yes she was the qualified nurse only but documents use कर लिए गए, लेकिन उसके बाद क्या किया गया कि जो इनकम थी वो शेयर करने से उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया। नाउ उसके बाद जब ये सब चीजें बहुत ज्यादा हो गई तो उसके बाद Nimisha Priya ने एक नर्स जो उनके फेलो नर्स थी, हाना जिनका नाम था, उनके साथ मिलके उन्होंने ट्राई किया महदी को जो है सेडेट करने का, जो भी ये बेहोश करने का आप कह सकते हो। लेकिन हुआ क्या कि उसका ओवरडोज होने की वजह से जो महदी है उनकी डेथ हो जाती है। अब जब डेथ हो जाती है तो डुओ डिसाइड करता है, जो दोनों नर्सेज थी ऑफ कोर्स एक डर हो सकता है कुछ भी है, तो वो डिसाइड करती हैं और वो क्या करती है, जो महदी की है उसकी बॉडी को चॉप कर देती है एंड एक वाटर टैंक के अंदर डाल देती है। डन। लेकिन उसी के बाद इवेंचुअली दोनों ही अरेस्ट हो भी जाती हैं। अब जब अरेस्ट हो जाती है तो फाइनली उसके बाद जो Nimisha Priya को पहले अरेस्ट किया जाता है, उसके बाद डेथ सेंटेंस दे दिया जाता है। लेकिन अब यहाँ पे आता है इस्लामिक लॉ जो मैं आपको बता रही हूँ, that is the blood money, जिसको हम इस्लामिक लॉ के अंदर एक दिव्या भी बोलते हैं। अब दिव्या क्या है, दैट इज बेसिकली जैसे अब यहाँ पे मर्डर किसने किया है, Nimisha Priya ने। मर्डर किसका हुआ है, ऑफ कोर्स महदी का। डन। अब इस्लामिक लॉ के अंदर एक कंसेप्ट है जो कि है दिव्या का कंसेप्ट, जिसको हम Blood Money भी कहते हैं। उसके अंदर बेसिकली अगर जो मर्डरर है और जो विक्टिम की फैमिली है उनके बीच में समझौता हो जाता है फॉर व्हाट, एक मॉनेटरी कंपनसेशन के लिए, मतलब जो पैसा देगा कौन देगा, मर्डर, मर्डर या मर्डर की फैमिली वो पैसा देंगे, लेकिन वो जो पर्टिकुलरली अमाउंट है वो डिसाइड होगा दोनों की फैमिली, फैमिली के आत्म समझौते की वजह से, दोनों के बीच में समझौते की, तो ऑफकोर्स तो विक्टिम को ही मानना पड़ेगा इसके अंदर, जो विक्टिम की फैमिली है मर्डर तो नहीं इसमें कुछ कह सकते ना। सो वही है, victim of crimes have a say in how criminals are to be punished. अब ये जो मैं आपको कह रही हूँ दिव्या इन द इस्लामिक लॉ, इसके अंदर बेसिकली सब कुछ मेंशन्ड है कि कौन सी चीज के लिए जो क्रिमिनल है किस तरह से हमें पनिश करना है। डन। प्रिंसिपल अप्लाई किसको होगा, फैमिलीज ऑफ द विक्टिम्स के ऊपर। हालाँकि मर्डर जो है डेथ पेनल्टी से भी पनिश किया जा सकता है। डन। विक्टिम्स फैमिली में चूज टू फॉरगिव। अब कहा यह जाता है कि जैसे मैंने आपको बताया Blood Money या दिव्या, तो जो मौत हुई है उसके लिए पैसा आपको देना है, डन, तो मॉनेटरी कंपनसेशन है, डन, दिव्या इसको कहते हैं या फिर Blood Money उसको कहा जाता है। और इसका जो ट्रेस है that is from the Quran. और अगर आप कुरान की वर्डिंग इसके अंदर पढ़ेंगे that is this, O believers, the law of retaliation is set for you in the case of murder, a free man for a free man, a slave for a slave and a female for a female. हालाँकि स्कॉलर्स का कहना यह है कि कहीं ना कहीं एक वर्च्यू ऑफ फॉरगिवनेस, मतलब एक माफ करने के अब मैसेज को स्प्रेड करने के लिए, या फिर आप, आप कह सकते हो जो विक्टिम है उसकी फैमिली को जस्टिस देने के लिए by the monetary compensation only, इसी चीज को रखा गया कि ये लोग ज्यादा से ज्यादा माफ करें, तो ये स्कॉलर्स का भी कहना है। But yes by this only यहीं पे डिसाइड हुआ है कि अगर विक्टिम की जो फैमिली है वो मान जाती है मॉनेटरी कंपनसेशन के लिए, तो जो मर्डरर है या जो भी जिसने भी कोई आ, कोई भी गुनाह किया है, हर एक उसके लिए अलग एक पनिशमेंट लिखी गई है, डन, तो उसको क्या कर दिया जाएगा, उनको रिहा कर दिया जाएगा। और यही हुआ है निमिषा प्रिया के केस के अंदर भी। So basically minimum compensation amount हालांकि कोई भी कुरान के अंदर या कोई पर्टिकुलर कहीं मेंशन नहीं है, लेकिन कुछ इस्लामिक कंट्रीज ने इसको डाला है डॉलर फोर्टी थाउजेंड पेमेंट, डन। हालांकि यहाँ पे बात की जा रही है कि प्रिया की जो फैमिली है उनको लाइकली मे बी डॉलर थ्री लाख से डॉलर फोर लाख देना पड़े, जो भी है। हालांकि फोर्टी थाउजेंड जो है डॉलर हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था वो इंडिया गवर्नमेंट जो है वो ट्रांसफर कर देगी। So this is the basically the concept of the blood money. तो I hope you all are clear with that. And जो निमिषा प्रिया का केस है, तो जैसे वो मनी उनके तक पहुंच जाएगा तो बहुत जल्द जो है निमिषा प्रिया भी वापस हिंदुस्तान आ जाएंगे, done. So yes, that is the concept जो Blood Money का या दिव्या का जो कंसेप्ट है, that is for the Islamic law only, correct. So that is all for this particular update. अभी आपके स्क्रीन पे SSB interview के Online Courses, हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही we are having the courses for NDA, CDS, AFCAT, you can enroll in this particular courses. And जब भी आप एनरोल करें उस टाइम पर डिस्काउंट कोड जो कि वॉरियर टेन लगाना बिल्कुल ना भूलें। जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे will be getting the ten percent off on that particular course. So that's all for the day. Thank you so much for watching this lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।